हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आप सबको Hartalika Teej की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, Hartalika Teej में ना कहा जाता है कि तीन बार नहाया जाता है और ये निराजल उपवास रहता है। तो मैं जब से इसको मतलब चालू की हूँ ये व्रत, तब से मैं निराजल ही रहती हूँ। शाम को जब पूजा पाठ कर लेती हूँ, तारा निकल जाता है, उनको अर्घ दे के फिर उसके बाद पानी पीती हूँ। और ये देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन मैंने अपने हाथ में लगाया है मेहंदी का, दोनों साइड। और एक हाथ में तो लगा नहीं पाती, उसमें मेरे पति देव लगाते हैं, बोलते हैं कि तुम्हारे जैसा नहीं, लेकिन फिर भी इन्होंने यहाँ पे कलश बनाया है, बहुत अच्छा लगता है। हर बार की तरह ये भी मुझे दूसरे हाथ में मेहंदी लगाते हैं और इनके डिज़ाइन मुझे बहुत प्यारी लगती है। ये मैं दोबारा स्नान की हूँ, बारह बज गए हैं और नहा धो ली हूँ और मुझे बच्चों को स्कूल लेके जाना है और उसके बाद पूजा की बहुत सारी तैयारियाँ करनी है, मंदिर भी जाना है और घर पे भी पूजा मैं करती हूँ। तो सबसे पहले घर पे पूजा कर लेती हूँ, उसके बाद मैं मंदिर जाती हूँ। तो चलती हूँ, अभी बच्चों को तैयार करूँगी और फिर शाम को मैं नहा धो के पाँच बजे पूजा पाठ करूँगी।
बोलिए एक बार भगवान भोलेनाथ की जय, गौरा पार्वती की जय। निर्जल उपवास बनी निरजल तोहार हो, निर्जल उपवास बनी निरजल तोहार हो, कुशल कुशल रखी है शिव जी से नूरा हमार हो। जैसे ते शिव जी दिहला गौरा के प्यार हो, वैसे ही मांगे शिव जी पियवा हमार हो। कुशल कुशल रखी है शिव जी से नूरा हमार हो। हर हर महादेव। ये गाना ऐसा है ना कि गाओ तो आँख भर आती है। सबसे पहले मैं यहाँ पे मिट्टी का शिवलिंग बना लेती हूँ। मैं जब भी पूजा करती हूँ ना तो मिट्टी का शिवलिंग ही बना के पूजा करती हूँ और उसके बाद गमले में अपने मैं इनको विसर्जित करती हूँ। देखिए ये पे यहाँ पे मेरा ये प्यारा सा शिवलिंग बनके तैयार हो गया है। अब इनको यहाँ पे ऐसे विराजमान कर देती हूँ। ये है नारियल। कलश बनाने से पहले मैं यहाँ पे अष्टदल कमल बना देती हूँ इसी चावल से। अब यहाँ पे ये कलश विराजमान करूँगी।
और ये पान का पत्ता है और इस पे मैं रखूंगी गौरी गणेश, क्योंकि कोई भी पूजा होती है ना बगैर गौरी गणेश के तो नहीं होती। ये देखिए, ये हमारे हैं गौरी और ये है गणेश, गौरी पुत्र गणेश। खैर इनकी पूजा तो है ही है, पान पे विराजमान कर देते हैं। और मेरे पास आम का पत्ता नहीं था, इसके लिए मैं पान के पत्ते लाई हूँ कलश में लगाने के लिए। अशोक के पत्ते भी लगते हैं, आम के पत्ते भी, पान के पत्ते भी। तो पाँच सात ऐसे ही लगाते हैं, तो पाँच मेरे पास है। ये माता रानी को चुनरी विराजमान कर दो, गौरा माई का। हर हर महादेव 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 महादेव। भगवान भोलेनाथ और शिवलिंग पर ऐसे छिड़काव करेंगे। शिवलिंग का तो सबसे पहले स्नान कराती हूँ। शंभवे गुरुवे नमः, शंभवे गुरुवे नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव महादेव महादेव, भोलेनाथ महादेव, शंभुनाथ महादेव महादेव, हर हर महादेव, शिव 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 शिव। अब लगाएंगे गौरा माता को पुष्प अर्पण कर देती हूँ, गौरी गणेश को, भगवान भोलेनाथ को तिलक। जैसे ही शिव जी दिल गौरा के प्यार हो, वैसे ही मांगे शिव जी सेनुरा हमार हो, कुशल कुशल रखिए शिव जी सेनुरा हमार हो। भगवान अब इनको हार पहना देती हूँ भगवान भोलेनाथ की जय। हे भोलेनाथ। और यहाँ पे शुद्ध मैंने घी का दीपक लिया हूँ और दीपक को यहाँ पे ऐसे प्रज्वलित करूँगी। देव विश्वनाथ। ये है शमी के पात्र। अब यहाँ पे चढ़ाऊंगी शिवलिंग पे बेलपत्र है, धतूर है। ओम नमः शिवाय नमः शिवाय, भोलेनाथ भोलेनाथ भोलेनाथ, शिव शिव शिव। कलश देव को अर्पित कर देती हूँ भोलेनाथ। यहाँ पे ऋतु के अनुसार मैंने इनको ये फल अर्पित कर दी हूँ। शिवाय हर हर महादेव। दुहाई गणेश भगवान की दुहाई, लक्ष्मी माता की दुहाई।
ये माता गौरा रानी को हर हर महादेव महादेव, अमरनाथ महादेव, विश्वनाथ महादेव, हे भोले बाबा शिववानी नीराजल तो। इस तरह पूजा पाठ करने के बाद अब मैं Hartalika Teej व्रत की कथा सुनाती हूँ। द्वापर युग में जब महाभारत का युद्ध समाप्त हो गया था और पांडव हैं, यदि इस कन्या का विवाह भगवान शिव के साथ हो जाए तो इस कन्या का कल्याण हो जाएगा। यह सुनकर पर्वतराज हिमालय पर वहाँ किस प्रकार से प्रसन्न हो, क्योंकि भगवान शिव को सदैव। बोलिए हर हर महादेव, हर हर महादेव। भगवान भोलेनाथ के चरणों में मेरा प्रणाम स्वीकार करो। हे महादेव, आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या हूँ, इस शिष्या पे दया करो। आप मेरे गुरु हैं, मैं आपकी शिष्या हूँ, इस शिष्या पे दया करो। मेरा प्रणाम स्वीकार करो भगवान, मेरा प्रणाम स्वीकार करो। हे महादेव, हे पालनहार, हे जगत के पालनहार, हे माता गौरी, जिस तरह आप माता गौरी पे प्रसन्न होकर अपना आशीर्वाद बनाए रखे, उसी तरह हम पृथ्वीवासियों पर अपना आशीर्वाद बना के रखिए। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय। तरीके से भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना की, आराधना की और माता गौरी का कहा जाता है कि माता गौरी जब एक साल लगातार हिमालय पर्वत पे तप की थी, तब भगवान ने प्रसन्न होकर उनको साक्षात दर्शन दिए थे और कहा था कि हे पा हे प्रिय, जाइए आप अपने घर, मैं आपसे ही विवाह करूंगा। और उसी दिन से भगवान भोलेनाथ ने ये भी कहा था कि आज के दिन जो स्त्री सुबह से स्नान करके तप तप और भावना में लीन रहेगी, मैं उसे सदैव अपना आशीर्वाद बनाए रहूंगा और उसका दुख दलिद्दर दूर करूंगा। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय। यहाँ पे हमने मिट्टी का शिवलिंग बना के और उनको रुद्राभिषेक किया, मतलब दूध से उनका स्नान कराया, गंगा जल से उनका स्नान कराया और उनको यहाँ पे समय का पात्र, बेलपत्र, भांग, धतूर सब मैंने भगवान भोलेनाथ को अर्पित किया। यहाँ पे कलश बनाई हूँ, कलश पे मैंने नारियल रखी हूँ और कलश के नीचे मैंने चावल का अष्टदल कमल बना के वहाँ पे उस तरह से स्थापित की हूँ। यहाँ पे माता गौरी का प्रतिबिंब है और भगवान भोलेनाथ परिवार सहित है, उनकी मैं पूजा की हूँ। और यहाँ पे गौरी गणेश है, क्योंकि कोई भी पूजा बगैर गौरी गणेश के संपन्न नहीं होती है। इसके लिए चाहे कोई भी पूजा पाठ हम लोग करते हैं तो गौरी गणेश जरूर रहते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये फल लिए हैं और ये है मिष्ठान, यहाँ पे इसमें पंचामृत है। और माता गौरी को वस्त्र मैंने चढ़ाया है और उस पे वो श्रृंगार का सामान है। इसी तरह हम अपना Hartalika Teej Vrat का पूजा पाठ करते हैं। ज़्यादा तो नहीं, जितना भी है भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से सब अच्छे से करती हूँ। यही है मेरी पूजा अर्चना। भगवान भोलेनाथ के चरणों में मेरा प्रणाम स्वीकार करो, क्योंकि आप ही पालनहार हो, पालन करता हो, सबको दुख को हरने वाले भगवान भोलेनाथ की जय। जैसे शिव जी दिहला गौरा के प्यार हो, वैसे ही मांगी शिव जी सेनुरा हमार हो। कुशल कुशल रखिया शिव जी सेनुरा हमार हो। निर्जल उपवास बने निराजल तोहार हो, निर्जल उपवास बने निराजल तोहार हो। कुशल कुशल रखिया शिव जी सेनुरा हमार हो। जैसे तो शिव जी दिहला गौरा के प्यार हो, वैसे ही शिव जी मांगी सेनुरा हमार हो। कुशल कुशल रखिया शिव जी सेनुरा हमार हो। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय। यहाँ पे हमने इनकी कथा भी कह ली और अब चलती हूँ भगवान भोलेनाथ की आरती करती हूँ। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय। गुरुवे नमः। आरती की थाल तैयार हो गई है और अब कर लेती हूँ भगवान भोलेनाथ की आरती। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय।